अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आपकी खिदमत में हाज़िर हैं एक नए वीडियो के साथ। आज का वीडियो हमने ये दो कलर में इस्तेमाल बनाना है, सॉरी, और ये तीन प्लाई ऊन है और आप कोई भी कलर इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मैंने तीन एम एम का क्रोशिया ये इस्तेमाल करना है। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने लेनी है नोट चेन। तो चेन जो हमने लेनी है वो फोर प्लस फोर प्लस लेनी है, यानी कि जितनी भी आपने कोई चीज़ बनानी है वो फोर प्लस फोर प्लस लेनी है चेन। तो हमने इस तरह से ये नोट चेन ले लेनी है, एक दो तीन चार। तो इस तरह से करते हुए हमने चेन ले लेनी है। मैंने कम ही चेन लेनी है, आपने जो भी चीज़ बनानी है उसके हिसाब से आपने अपनी वो चेन जो है वो लेनी है। तो ये देखें, ये हमने चेन ले ली अपनी। तो हमने अब जो फर्स्ट रो हमारी है वो हमने बनानी है सिंगल क्रोशिए की। तो व्यूवर्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाजमी वॉच किया करें और जब भी आप लोगों को नोटिफिकेशन आए यूट्यूब की तरफ से तो आप प्लीज़ वीडियो को लाजमी नोटिफिकेशन को ऑन किया करें। तो बेशक आप वीडियो वॉच ना करें, उसको लगाकर एक साइड पर रख दें, वो कोई मसला नहीं है, लेकिन आप लोग प्लीज़ वीडियो को वॉच लाजमी करें और एंड तक देखा करें ताकि आपको पैटर्न की पूरी समझ। तो इस तरह से हमने ये सारे सिंगल क्रोशिए का ये बना लेना है। तो ये हमने अपना जो सिंगल क्रोशिया वो बना लिया तमाम। तो यहाँ पर हमने लेनी है तीन चेन, नीडल पर धागा, और ये अब हमने बनाना है ये सारी रो जो बनानी हमने यहाँ तक, तो ये बनानी हमने डबल क्रोशिए। तो ये हमने अपना सारा ये डबल क्रोशिए के रो भी कंप्लीट कर लिया। अब हमने एक चेन लेनी है, इसको टर्न किया और सेम जगह पर हमने इस तरह से और ये नेक्स्ट में तो ये हमने बना लिए। अब हमने इस तरह से नीडल पर दो दफ़ा धागा लेना है और एक दो तीन और ये चार, तो चौथे में हमने इस तरह से ये हमने ट्रिपल क्रोशिया ले लिया। अब ये वाला जो ये इसके साथ ऊपर आ रहा है ना, ये एक हमने स्किप करके तो यहाँ पर हमने इस तरह से ये सिंगल क्रोशिया बनाना है, एक दो और ये तीन।
तो ये हमने ले लिए तीन सिंगल crochet. तो अब हमने ये सेम इसके अंदर से, ये जो हमने ट्रिपल क्रोशिया लिया था ना, इसके अंदर से इस तरह से, इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। फिर से हमने ये वाला छोड़ के तो यहाँ पर ये देखें, ये इस तरह से ये बन गया हमारा। एक, दो और ये तीन, सॉरी, ये हमने इसको बुनना नहीं है। तो यहीं पर हमने ये ट्रिपल crochet दो दफ़ा नीडल पर धागा लिया और ये एक, दो, तीन और ये चौथे में हमने इसको इस तरह से, अब हमने ये तीनों को एक साथ ही बुन देना है और ये एक को छोड़ के तो इस तरह से फिर आगे हमने तीन ले लेने, इस तरह से तीन ले लिए हमने। फिर से नीडल पर धागा लिया और इसके अंदर से हमने इस तरह से बनाने। तो ये देखें, ये इस तरह से बनता जाएगा। ये इनको बुनना नहीं है हमने, ये तीन एक साथ ही हमने बुनने। तो अब हमने उस, उसके साथ ही इसको बनाते साथ ही हमने नीडल पर धागा ले लिया और एक, दो, तीन और ये चौथे में से इस तरह से हमने करते हुए ट्रिपल क्रोशिया बनाते हुए इसको हमने इस तरह से बना लेना। ये फिर एक स्किप किया और नेक्स्ट वाले एक, दो और ये तीन। अब हमने नीडल पर दो दफ़ा धागा ले लेना है। अब हमने इसको बुनना नहीं है, फिर से नीडल पर दो दफ़ा धागा ले लिया और ये एक, दो, तीन और ये चार, इस तरह से। ये अब हमने स्किप करके एक, दो और ये तीन। अब हमने इसमें से नीडल पर इस तरह से धागा ले लिया, एक, दो, तीन और ये फोर्थ वाला लास्ट में आ रहा है हमारा। अब हमने ये तीनों को बना देना इस तरह से और ये एक हमने स्किप किया और ये इस तरह से। तो ये देखें, ये इस तरह से हमारी स्क्वायर ये बन गई। तो अब हमने एक, दो, तीन चेन लेनी है, इसको टर्न करना है और ये हमने छोड़ देना है और ये इस तरह से अब ये सारी रो में हमने यहाँ तक डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमने सारा ये डबल crochet की लाइन जो वो कंप्लीट कर ली है। तो अब हमने एक चेन लेनी है। तो और पहली दफ़ा हमने दो चेन के बाद, एक और दो के बाद हमने ये वाला, ये ट्रिपल क्रोशिया लिया था। अब हमने एक, ये दो, तीन और ये चार नीडल पर इस तरह से धागा लिया और ये देखिए इसी के अंदर से हमने ये बनाना है ट्रिपल crochet इस तरह से। और यहीं पर हमने फिर से धागे पर लिया दो दफ़ा और ये यहीं पर हमने एक और ये दो और ये तीनों को हमने इस तरह से ये बुन देना। तो ये देखें ये इस तरह से हमारी ये ट्रायंगल बन गया, ये इस तरह से दो और ये अब हमने वही दो और तीन नहीं लेने, नीडल पर धागा फिर इसी में से हमने इस तरह से गुजारना है, इस तरह से नीडल पर फिर से धागा, अब हमने ये इसमें से इस तरह से, तो ये हमने एक स्किप करके तो ये इस तरह से, ये देखें ये इस तरह से हमारी ये डिबिया बनती जाएगी, ये तीन। तो इसी तरह से करते हुए हमने यहाँ तक अपना बना लेना है। तो ये देखें ये लास्ट वाला आ गया हमारा। तो ये हमने एक स्किप करके तो लास्ट में हमारे जो दो बचने वो हमने इस तरह से बना दी। तो ये देखें, ये इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन जो वो बनता चला जाएगा। अब हमने यहाँ पर सेकंड कलर लगा कर तो सेम पैटर्न जो है ना वो उसी तरह से फिर से हमने ये डबल क्रोशिया जो है ना वो बनाना है। तीन चेन ले ली हमने, ये इसको टाइट कर लिया, ये साथ ही हम ले लेंगे धागा। तो ये इस तरह से है हमने पूरी लाइन में डबल क्रोशिया बना लेना। तो ये देखिए, ये राउंड हमने डबल क्रोशिया का कंप्लीट कर लिया। तो ये हर राउंड में हमने ये इस तरह के एक और ये दो बनाने। तो एक हमने चेन ली, इसको टर्न कर दिया और सेम जगह पर हमने लेनी है एक और ये दो। नीडल पर धागा लिया और ये इसमें से हमने इस तरह से एक ये छोड़ के तो ये देखिए, अब हमने एक, दो और ये तीन, यहाँ पर हमने नीडल पर दो दफ़ा धागा लेना है और फिर से सेम इसी जगह से ये देखिए, इसको भी नहीं बुनना हमने, फिर से नीडल पर धागा ले लिया। अब हमने ये नेक्स्ट वाली जो डिब्बिया बनाई थी इसमें से इस तरह से ये पीछे ये छोड़ के एक और ये नेक्स्ट वाले जो है उसमें से इस तरह से। तो ये देखें, इसी तरह से आगे पीछे करते हुए हमने ये अपना डिज़ाइन जो है वो बना लेना है। तो हम थोड़ा सा डिज़ाइन बनाकर आपसे मिलते हैं। तो ये देखें व्यूअर्स, ये हमारा डिज़ाइन जो है ना वो बनने के बाद कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का डिज़ाइन पसंद आएगा। तो फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।